हेलो वाट्सप गाइस माने में स्मिनोध बाद हुथापा एंट टूडे इस फीड़ो भी विल सी हो तो होस्ट यह क्या मदलब इसका मदलब यह कि यह इतना प्यारा जो आप देख पारे हो यहां पर पिकाचु है इतना प्यारा जो अप्लिकेशन हमने क्रेट की विट सर्च यह जो API के साथ जो हमने खेला इतनी मेहनत वाली API तो यह ऐप्लिकेशन को आपको दुनिया को दिखाना है दिखाना है कि मुझे react को धाता है मैंने reaction की आफ명 मेने खुद यह project बनाया है react में आपको दिखाना है दुनिया को तो उसके लिए हमें इसको live host करना पड़ेगा ताकि वो जो particular URL है आप उसको share कर सकते। देखो फिलाल ये मैंने free में already host कर चुका हूँ तो कुछ आपको Netlify में ऐसा मिलेगा और इसको में already मेरा जो तो Pokemon करके भी मैं यहाँ पर आप देख पारे हो इस इस अपर एक्षानीटी जहां पर काईश आप देख सकते हों यहाँ पर monsoon server sales चल रहा घांश तो प्लीज यह जो प्राइज अबी सब्सेर लुएस प्राइज अप आप समझे रोगाइस अभी तक का सबसे लोएस प्राइस एंड आप सबसेल कुपन कोट जहां अगर आप यूज करते हो थापा 7 दन यू इल गेट एक्स्रा 10% डिसकाउंट और अग्जिस्टिंग डिसकाउंट और क्या ची है आपको तो काईस हरी अप लिंक में आपको नीच त् सब्सक्राइब करने के लिए क्या वाल आप देखलेग गार तो सबसे पहले तो कल का जो समय कहा था उस पर आएए हैंना वह बहुत इंपोर्टेंट अबढ़े जो प्रोजेक्ट हम काम कर रहे हमारे development version है मुझे इसको production ready करना पड़ेगा तो production ready करने के लिए हम क्या करेंगे जहां से दिखेगा हमें इसको build करना पड़ता है and build करने के लिए इन्होंने already a command दी हुई है इन्होंने already a command दिया हुआ package.json file पर आप जाओगे so here we have the scripts जहां पर build आपको करना पड़ता है जहां पर बताया तो गया है width build बट आपको width build लिखनी की नीड नी है what we need to do is npm run and then you need to write build simple and आपको enter hit कर देना the moment आप एक करते हो आप देखना है पहले होता था आपका build folder बनना but आप आप देखो कि just आपके सामने एक new folder बनके ready that is your dist folder and the beauty is beauty is कि the moment dist folder आप कहीं पर भी दिखा दो आपका काम हो गया so now this is your static asset and dist folder के अंदर आपके सारे data आ चुके है आपका application का बस इस dist folder को आपको जगे जगे पर host करना है मैं बताता हूं कैसे यहां पर चलो x p l o r e r and then dot hit करो तो आपका exact यह कौन सा folder पर है कौन सा folder पर आपने host क्या है उसका data आपको मिलता है जहां पर यह है ठीक है इसको मैं इस इती से रख रहा हूं सबसे पहले मैं आपको free में बताता हूं so free के लिए तो हमें Netlify पर जाना है you can you can login through many different ways like gmail के थुरू करो या github के थुरू करो मैंने github के थुरू किया हुआ किया हुआ है मैं sites पर चलूंगा add new sites and here you can clearly see we have total three options import and existing project github के थुरू बात हो रही है start from a template और we can deploy manually जो कि मुझे best लगता है deploy manually मैं फिर वापस से अपने technical homepage चल रहा हूं जो same चीज मैंने दिखाया था वही same चीज आपको directly homepage पे भी मिल जाते यहां पे भी इधर आप directly यहां से करो या site में जाके add new site में जाके deploy manually कर दो and this is it बस खत्म यह करना है and यहां पर अगर आप देखोगे थोड़ी देर पहले मैंने जो आपको asset दिखाई copy कीजिए यहां पर paste कर देखो यह वाला dist folder इसको copy I mean just एक बार click करना है and then oh my god sorry आपको दिखनी रही है but yeah just see we have this upload वाला button यहां पर इस पर आपको click करना है ठीक है तो मैं इसको click कर देता हूं this is it यह बता रहा है upload 4 files to this site मैं बोल दूंग है and this folder को लागे यहां पर deploy कर देना है बात ही खत्म यार मलब इतना easy तो नहीं होना चाहिए तो आप हम क्या कर सकते इसी बात पर एक like बनता है guys please अभी तक अगर आपने like share subscribe नहीं कर दीजेगा and boom guys see यह देखो हमारा यह live हो चुका Pikachu यह देखो Pikachu Charmander अब देख रहे हो तो यह मेरा एकदम बनके live हो गया है but the thing is नाम मुझे पसंद नहीं आ रहा है तो हम site configuration पर जाएंगे same आपको left side पर भी वह दिख जाता है over here also ठीक है तो मैं क्या करूंगा change site name पर जाओंगा मैं यहां पर लिख दूंगा Pokemon ठीक है Pokemon I think अल्रेडी लिया हुआ है awesome Pokemon card oh my god यह भी अल्रेडी लिया हुआ Pokemon थापा कर जेता है यह तो कोई नहीं लिया होगा perfect Pokemon थापा perfect see so now मेरा यह website host हो चुका है URL है इसका Pokemon थापा.netlify.app जहां पर बहुत easy लिए देखो में सब कुछ कर सकता हूं यह तो काईस हमने फ्री में host कर लिया है but limitations are obviously there like सबसे पहली बात तो यह आपने netlify में host की है and कभी भी आप अपना Pokemonthapa.com वा यार मेरा अपना खुद का Pokemonthapa.netlify.app always netlify.app रहेगा ही रहेगा and बहुत सारी चीज़े जो आप नहीं कर सकते let's say database या backend या बहुत सारी चीज़े जो आप नहीं कर पाऊगे free में अगर आपको सब कुछ दे देंगे तो फिर क्या इनको netlify वालों को क्या मिलेगा समझ रहेगा आप free में job करोगे नहीं आपको तो महिने में उल्टा double salary चाहिए ज्यादा salary चाहिए तो वैसा ही है guys free में सब कुछ नहीं मिलता है इनका भी अपना paid version है but we have our hosting go पिछले 4 साल से मैं यूज कर रहा हूँ monsoon server sales चल रहा है इससे कम price कहीं नहीं मिलेगा thapa7 coupon code कर गया अब इसको जरूबाइ कर लिजेगा free domain free email free SSL certificate free AI website builder wordpress host कर सकते हो 24x7 chat supported 30 days money back guarantee भी है और क्या चाहिए तो मैं login कर लेता हूँ आप देख सकते हूँ कि मैंने login कर लिए Hello Vinod Bahadur मैं website पे चलूँगा और बहुत सारे website है मेरे already pokemon.csscourse.online अभी तोई देर पहले मैंने जो host करके आपको बताया था मैं already host कर चुका था वैसे तो बट फिर भी मैं करने जा रहा हूँ तो guys देखो मैंने एक अलग सा domain buy नहीं की क्यूंकि मेरे पास already 3 web hosting है और मेरे पास 2 bps hosting already पढ़े वह hosting करके बट वापस एक domain मैंने सोचा क्यू लो मैंने सोचा मेरे पास already इतने सारे domain है let's go with csscourse.online ये एक domain है अब एक domain के अंदर multiple sub domain बना सकते हो mostly sub domain काम आता है जब आप client को अपना काम दिखाना चाहते हो client1.thapatechnical.com client2.thapatechnical.com client3.thapatechnical.com तो जो अभी मैं बोल हो ना ये आपका URL है तो इस तरह के से आप final project होने से पहले आप client को अपना इस particular sub domain पे website को host करके दिखा सकते हो कि ये एक साथ दिख रहा है and once client पईसे दे देगा पूरा complete फिर जाके उनको host कराओ तो आप जाके source code दो एक बार source code दे दी आपने फिर तो हो गया आपका काम मिल गया पैसे फिर तो मैं चलूंगा यहां पर domain है न यह भी बहुत important है domain we have this sub domain तो sub domain पे मैं जाओंगा तो आप में कितने भी sub domain बना सकता हूं this is the beauty यार अपनी merge का बनाओ मैं लिख देता हूं फिर से pokemon यहां पर देखो pokemon pokemon कर देता हूं इस बार है na pokemon card कर देता हूं ठीक है pokemon card dot css course dot online एक custom folder बन जाएगा जिसका नाम होगा pokemon card ही कर देता हूं and then create ठीक है तो इस particular हमारा जो file manager है उसके अंदर एक folder बनके ready देखो pokemon card dot css course dot online अब अगर मैं यहां पर चलूँगा तो फिला तो मुझे कुछ मिलेगा नहीं बट हाँ अब मैंजे क्या करना है वापस अपने dashboard पर चलना है we have our file manager यहां पर चलना होगा public underscore HTML के अंदर सारा data अब यह समझत रही यह folder है इसमें यह जो मेरा pokemon card है इसमें बस मुझे वो मेरा dist folder है मुझे उसको करना है and by the way यह जो data दिख रहा है already यह live host हो चुका था मेरा मतलब यह चुटकी में host हो चुका होता है बस इस particular folder के अंदर मेरा वो जो folder है उसको add करना है and if you remember मैंने एक second यह नहीं है paste ठीक है यह देखो dist folder oh my god see आपके सामने like I think hardly one second लगा होगा this folder के अंदर यह तीनों को मैंने control A top पे जो आपको यह दिख रहा है यह move कर रहा हूं मैं क्यूंकि मुझे इसको pokemon card जो folder है उसके अंदर चाहिए हो रहता है तो यह है उसका actual इस पे मैंने select की मैं move पे click कर दे रहा हूं खत्तम मेरा काम हो गया अब अगर इहां पे चलूंगा refresh करूंगा 3 2 1 and boom guys this is it खत्तम आप खुद देख लो आप खुद देख लो यह तो मेरा अपना खुद का server है pokemoncard.csscourse.online अब यह जो particular part है यह तो totally अब आपके उपर है तो वहाँ पे pokemonproject.thapatechnical.com आप यह कर सकते हो अलाकि मेरे पास वह है बट मैंने उसको save करके रखा हुआ है इसमें आपने देखा ना कितना easy जो process मैंने अभी की वह आप normal domain के साथ कर सकते हो let's say pokemoncards.com आपने यह एक domain लिए आप डारेक्ली सितर के अप्लोड कर दो मैं पूरा का पूरा सीरीज अप्डेट कर चुका हूँ कैसे आप host कर सकते हो चाहे static हो चाहे वह dynamic हो चाहे वह PHP हो चाहे वह react हो चाहे आपका node express mongodb चाहे जो भी हो सब के उपर मैं अल्रेडी video अप्लोड कर चुका हूँ प्लीज चेकाउट कीजेगा और आपके पास पूरा पावर है आप डेस्बोर्ड में जाओ आपको क्या चाहे परफॉरमेंस होस्टिंग सेकुरेटी इमेल फ्री इमेल जितना चाहे लोग डोमेंड लो वेबसाइट फाइल्स डेटाबेस एडवांस यह आपको वीडियो के इतना ही हूप वीडियो बहुत ही ज्यादा पसंद आओ गया हमारे रियक्ट सेजिस में यह था हमारा दूसरा प्रोजेक्ट अन्ड यह प्रोजेक्ट आपको कैसा लागा कमेंट करके जरूर बाताना मुझे तो लगता आप लोगों को बहुत कुछ सिखने मिलाओगा सो गाइस वांस अगेंड प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा मेरे सेसे जावस्क्रिप कोर्स को भरवर के दोस्तों के साथ सेयर कर दीजेगा सब्सक्राइबर अभी तक सब्सक्राइब नहीं है तो प्लीज कर दीजे मिलता हूँ मैं आपको नेक्स वीडियो में तिल दन गाइस थैंक यू सो मच टेक क्योग